हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम यहाँ से उन तमाम क्वेश्चनों की बात करेंगे जो कंप्यूटर अनुदेशक के पेपर में आप लोगों को विज्ञान विषय से पूछे गए हैं। चलिए तो जैसे कि फर्स्ट नंबर का क्वेश्चंस आप लोगों के सामने है और ये बहुत आसान सा सवाल है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। इससे पहले भी ये बहुत से एग्जाम में पूछा गया सवाल है और ये क्वेश्चंस आप लोगों को अवेलेबल मेरे द्वारा किए गए जो साइंस के नोट्स हैं उसमें हूबहू मैच किया है। मानव शरीर का सबसे कठोरतम भाग कौन सा होता है? मानव शरीर का सबसे कठोरतम भाग के बारे में हमें पूछा गया था परीक्षा में, तो आपको बताना था वो होता है दोस्तों क्या? इनेमल होता है। कौन होता है? इनेमल। ये इनेमल मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ होता है जो कि दांत के बाहरी परत के रूप में भी जाना जाता है। ये दांत के ऊपर एक परत के रूप में पाया जाता है जो कि मानव शरीर का सबसे कठोरतम पदार्थ होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था डी विकल्प हमारा यहाँ से सही आंसर होता। चलिए दोस्त अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन था दोस्तों हमारा यहाँ से कि रक्तचाप और उल्टी जैसी अनैच्छिक क्रियाओं को पश्चिम मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित किया जाता है। अगला क्वेश्चन था दोस्तों हमारा ये कि हमारे शरीर में रक्तचाप, उल्टी जैसी जितनी भी अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं उन तमाम अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है मस्तिष्क का कौन सा पार्ट। ऐसा तो आप लोगों ने पढ़ रखा होगा कि मस्तिष्क के तीन पार्ट होते हैं, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और एक होता है दोस्तों कौन सा? पश्चिम मस्तिष्क। पश्चिम मस्तिष्क भी आगे चलकर दो भागों में डिवाइड होता है, जिसका एक भाग कहलाता है मेडुला ओब्लांगेटा। ये मेडुला ओब्लांगेटा हमारे शरीर में होने वाली जितनी भी अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं उन सभी अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करने का कार्य करता है। जैसे कि उल्टी हो गया, जैसे कि ब्लड प्रेशर हो गया, जैसे कि हृदय का धड़कना हो गया, इस प्रकार की तमाम जितनी भी अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं उन सभी अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है कौन? मेडुला ओब्लांगेटा पार्ट करता है। और ये पार्ट किसका होता है? पश्चिम मस्तिष्क का पार्ट होता है। ऐसा भी हमें विकल्प में दिया जा सकता है। ये क्वेश्चंस भी दोस्तों आप लोगों को नोट से हूबहू उठाया गया क्वेश्चन है और आगामी एग्जाम्स के लिए भी दोस्तों ये क्वेश्चन है। यदि दोस्तों अभी तक मेरा आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। टेलीग्राम पर सर्च करें आप लोग RD science Adda, RD science Adda, तो आज ही आप लोग ओ, इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहां से आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आगामी एग्जाम से रिलेटिव और इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों से संबंधित आपको पीडीएफ वगैरह या इम्पोर्टेंट जो भी सूचना होती है वो आपको वहां से प्रोवाइड करवाई जाती है। चलिए तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब आप लोग जान ही पाए होंगे। इसी प्रकार अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन भी एक आसान सा सवाल हमें परीक्षा में पूछा गया था कि पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है। पृथ्वी के पलायन वेग के बारे में पूछा गया था। पृथ्वी का पलायन वेग दोस्तों होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है।
पृथ्वी का जो पलायन वेग होता है वो कितना होता है दोस्तों? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। इस क्वेश्चन का सही विकल्प होता हमारा ए विकल्प, यहाँ से सही आंसर होता। चलिए तो इसी अनुरूप अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि दोस्तों हमारे को दिया गया था अगला क्वेश्चन ये कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रतिऑक्सीकारक नहीं है। प्रतिऑक्सीकारक यानी कि ये जो प्रतिऑक्सीकारक होता है ना दोस्तों, इसी को एंटीऑक्सीडेंट भी कहते हैं। और विटामिन ए, विटामिन ई और विटामिन सी हमारे शरीर में एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करते हैं, प्रतिऑक्सीकारक की तरह कार्य करते हैं। एंटीऑक्सीडेंट या प्रतिऑक्सीकारक का मतलब दोस्तों ये होता है कि हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार की क्रियाओं के द्वारा फ्री ऑक्सीजन का निर्माण होता है। इस फ्री ऑक्सीजन को नष्ट करने वाले एक तो विटामिन ए होता है, ई होता है और एक सी होता है। एक तो देखो ऑक्सीजन ओ के रूप में है और एक ऑक्सीजन ओ टू के रूप में हो। ये ओ टू के रूप में तो हमारे शरीर में उपयोग में ले लिया जाता है, लेकिन जो फ्री ऑक्सीजन बन जाती है ये विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं को नष्ट करती हैं। इस कारण ये शरीर के लिए हानिकारक होती हैं। इसे नष्ट करने के लिए विटामिन ए कारगर होता है, ई और सी। इसके अलावा ये लाइकोपिन जो किस में पाया जाता है, टमाटर में पाया जाता है, ये भी दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। विटामिन ई एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है। और इसके अलावा ये लाइकोपिन जो है, ये लाइकोपिन, लाइकोपिन भी एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है। इसके अलावा हमारे पास एक था क्या, एस्पारेटम, और एक था दोस्तों क्या, सेलेनियम। ये सेलेनियम भी दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है, लेकिन एस्पार, एस्पार्टेम जो है ये तो शुगर शुगर फ्री क्या होती है, शर्करा होती है। तो यहाँ से गलत जवाब होता हमारा सी विकल्प, हमारा यहाँ से गलत जवाब होता कि ये कभी भी क्या नहीं करता है, ये एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य नहीं करता। फ्री ऑक्सीजन जैसे कि होती है, एलाटेम होती है, एस्पार्टेम होती है, सैक्रीन होती है, फ्री ऑक्सीजन शर्करा फ्री के नाम, शर्करा फ्री ग्लूकोज के नाम से इन्हें जाना जाता है। चलिए तो इसी अनुरूप हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन था हमारा दोस्तों यहाँ से कि अग्नाशय रस का कौन सा एंजाइम होता है जो कि इमल्सिफाइड वसा को तोड़ता है, इमल्सिफाइड वसा को तोड़ता है, या दोस्तों यहाँ से ऐसा लिखा हुआ आ सकता है वसा का पाचन करता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चंस भी आप लोगों को जो मेरे क्लास वर्क का जो नोट्स आपको अवेलेबल करवाए गए हैं उन क्वेश्चनों में से आपको हूबहू उठाया गया है। पाचन तंत्र का टॉपिक आप लोग उठा के देख लीजिएगा, उसमें आपको बताया गया है कि वसा का पाचन कौन करता है, लाइपेज एंजाइम करता है। तो सही विकल्प दोस्तों यहाँ से कि क्या होता, सी इसका सही विकल्प होता। इसके अलावा पेप्सिन और ट्रिप्सिन ये दोनों प्रोटीन के पाचन के लिए उपयुक्त होते हैं। एमाइलेज ये स्टार्च के पाचन के लिए उपयुक्त होता है। तो यहाँ तो हमें क्वेश्चंस में वसा के लिए पूछा गया था, तो यहाँ से सही विकल्प होता दोस्तों डी हमारा यहाँ से सही विकल्प होता। इसी अनुरूप दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन था दोस्तों क्या, अगला क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत आसान सा सवाल था।
और इस क्वेश्चन में दोस्तों हमें पूछा गया था ये कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, सुमेलित कौन सा नहीं है उसके बारे में हमें यहाँ से बताना था। देखो डॉट्स, इसके आगे लिखा गया है क्षय रोग। क्षय रोग को दोस्तों टीबी के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? टीबी के नाम से भी जाना जाता है। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा टीबी को रोकने के लिए एक योजना चलाई गई थी जिसको डॉट्स कहा जाता है, तो इसका मिलान तो सही है दोस्तों। बी विकल्प में दिया गया है ए बी पॉजिटिव रक्त समय सर्वदाता होता है, गलत जवाब। A B positive, A B positive जो होता है इसको दोस्तों कहा जाता है क्या? सर्वग्राही कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सर्वग्राही कहा जाता है। और इसके अलावा एक होता है ओ नेगेटिव, इस ओ नेगेटिव को कहते हैं क्या? सर्वदाता। लेकिन तो यहाँ तो हमें विकल्प में क्या मिल रहा था कि ए बी पॉजिटिव रक्त समय सर्वदाता होता है, नहीं सर्वदाता नहीं होता, ये सर्वग्राही होता है। और एड्रीनलिन, एड्रीनलिन एक हार्मोन का प्रकार होता है, ये विकल्प भी सही है। डीपीटी एक टीके का प्रकार होता है, ये विकल्प भी सही है। यहाँ से गलत जवाब था हमारा कौन सा? बी विकल्प हमारा यहाँ से गलत जवाब था। और सुमेलित जो नहीं है वही हमें क्वेश्चंस में बताना था, तो बी विकल्प दोस्तों यहाँ से हमारा सही जवाब होता। इसी अनुरूप दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन भी बहुत आसान सा सवाल है। ये क्वेश्चन भी आपको ग्रंथियों का जो टॉपिक आपके पास है, मेरे द्वारा उपलब्ध करवाए गए जो नोट्स हैं उनमें आपको हूबहू मिल जाएगा, चाहे तो आप चेक करके दे सकते हैं। और दोस्तों अभी तक आप लोगों ने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप लोग जल्दी से मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। वहां आपको साइंस से संबंधित बहुत सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड करवाया जाता है। डेली लाइफ में वहाँ क्यूज होती हैं, आगामी एग्जाम से रिलेटिव इंफॉर्मेशन जो होती हैं वो भी आप लोगों को वहाँ से मिल ही जाती हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। अन्यथा आप लोग सर्च कर सकते हैं, टेलीग्राम पर आप लोग सर्च करें RD science Adda, RD science अड्डे को आप लोग सर्च कर सकते हैं। चलिए तो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन में दोस्तों यहाँ पूछा गया है मानव शरीर में किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है। ये दोस्तों इतना इजी क्वेश्चन है, ये हर साल आपको कहीं ना कहीं पेपर में देखने को मिलता है। आपातकालीन हार्मोन एड्रेनलिन जो एड्रेनलिन जो हार्मोन होता है, इस एड्रेनलिन हार्मोन को अपन आपातकालीन हार्मोन कहते हैं, या इसी को दोस्तों करो मरो हार्मोन भी कहते हैं, क्योंकि हमारे शरीर में आपातकालीन यानी संकटकालीन जो परिस्थितियां होती हैं उस समय ये एड्रेनलिन हार्मोन का हमारी जो एड्रेनलिन ग्रंथि होती है उसके द्वारा स्राव किया जाता है। इस कारण इसको करो मरो हार्मोन या इसको आपातकालीन हार्मोन भी कहा जाता है।
बाकी भी आप लोग देख सकते हैं, ये आपको गले में थायराइड जो ग्रंथि होती है उसके द्वारा स्रावित किया जाता है। इंसुलिन जो अग्नाशय होता है उसके द्वारा स्रावित किया जाता है। प्रोजेस्ट्रोन, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन जो हार्मोन होता है ये महिलाओं के, महिलाओं में निकलने वाले हार्मोन होते हैं जो कि गर्भ से संबंधित होते हैं। तो यहाँ इस क्वेश्चन का जवाब तो होता बी विकल्प हमारा दोस्तों यहाँ से सही जवाब होता। चलिए तो दोस्तों एक और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और एक आसान सा सवाल आप लोगों को यहाँ से पूछा गया था। ये पूछा गया था कि क्लोन किया जाने वाला पहला स्तनपायी कौन था? क्लोन, जिसका सबसे पहले क्लोन तैयार किया गया था वो सबसे पहला स्तनधारी स्तनपायी कौन सा था? वो दोस्तों था कौन? भेड़। और उस भेड़ का नाम भी यदि एग्जाम में हमें पूछा जाए ना तो उस भेड़ का नाम था भी, उसका भेड़ का नाम भी क्या था? डोली भेड़, जिसका सबसे पहले क्लोन तैयार किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों सी विकल्प होता हमारा यहाँ से सही आंसर। इसी प्रकार दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और अगला भी एक आसान सा सवाल है और इसमें पूछा गया था हमें कौन सा जीव काला आजार बीमारी का कारण है। यहाँ से एक आसान से सवाल में हमें पूछा गया था कि काला आजार जो बीमारी होती है, इस काला आजार बीमारी में कौन कौन कारण होता है? अमीबा होता है या प्लाज्मोडियम होता है या लेशमानिया होता है या प्लेनेरिया होता है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो काला आजार जो बीमारी होती है वो किसके कारण होती है? लेशमानिया के कारण होती है। किसके कारण होती है? लेशमानिया के कारण होती है। और इस लेशमानिया का परजीवी दोस्तों होता है बालू मक्खी। कौन होता है दोस्तों? बालू मक्खी होती है। इस प्रकार दोस्तों हमने आज उन तमाम क्वेश्चनों की यहाँ से बातें की हैं जो कि कंप्यूटर अनुदेशक के पेपर में आपको विज्ञान विषय से पूछे गए हैं। जानकारी आपको कैसी लगी आप लोग कमेंट करके बताइएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी आप लोग छोड़ के जाइएगा। वीडियो को लाइक शेयर तो आप करते ही होंगे। इसी प्रकार आप अपना प्यार मेरे साथ यूं ही बनाए रखिएगा। आज के लिए इतना ही रहने वाला है, बाकी हम मिलते हैं अगली मुलाकात में। तब तक के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।